Hello friend, popular TV serial Gumm Hai Kisi Ke Pyaar में के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि रिसेप्शन वाले दिन एक के बाद एक तमाशे को देखकर गुस्से में बौखलाया ईशान तो वहीं ईशान का टूटा सब्र का बाँध और जड़ा सभी को जोरदार थप्पड़। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ अक्का साहेब पहले ही सभी से नाराज़ होती हैं, लेकिन फिर वो ईशान के खातिर पार्टी में शामिल हो ही जाती हैं। तो वहीं स्वाति और स्वानंद दोनों बिना बुलाए फ़ंक्शन में आ जाते हैं और अपनी बेटी रीवा को दुखी देखकर परेशान हो जाते हैं। जहाँ स्वाति ये फैसला करती है कि वो राव साहेब की झूठी इमेज को सबके सामने ला के ही रहेगी, इसलिए वो पार्टी में बड़ा तमाशा खड़ा कर देती है और सभी के कैफ़े में वेट्रेस वाली जॉब करने का खुलासा कर देती है। तो वही इस बड़े खुलासे से ईशान के साथ साथ पूरे भोसले परिवार को तगड़ा झटका लगता है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ सभी ईशान और उसकी फैमिली की इमेज और रेपुटेशन बचाने के लिए बात को संभाल लेती है और सभी मेहमान कन्वेंस होके चले जाते हैं। तो वही रिसेप्शन खत्म हो जाने के बाद अक्का साहेब का भयंकर गुस्सा सभी पर फूट पड़ता है और वो कहते हुए नजर आने वाली है कि आज इस लड़की ने हमारे खानदान की इज्जत को पूरी तरह से मिट्टी में मिला दिया है। जहां सभी अपने लिए स्टैंड लेती है और कहती है कि काम तो काम होता है, इसमें छोटा या बड़ा नहीं होता और मुझे नहीं लगता कि मैं इसमें कोई बुराई है। हाँ, मैं मानती हूँ कि मेरे बताने से पहले आप लोगों को ये बात बाहर वालों से पता चल गई, लेकिन मैंने कोशिश की थी बताने की, पर कोई मेरी बात सुनने तक को तैयार नहीं था। जहां अक्का साहेब सभी की बातें सुनकर और भी ज़्यादा भड़क जाती हैं और सभी के परिवार वालों को लेकर काफ़ी घटिया बातें बोल देती है और जिसे सुन के सभी भी अपना कंट्रोल खो बैठती है और अक्का साहेब को कहती है कि खबरदार जो मेरे परिवार के खिलाफ एक भी गलत शब्द बोला तो, और सभी अक्का साहेब को मुंह तोड़ जवाब देती है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां अक्का साहेब सभी को जोरदार थप्पड़ जड़ने ही वाली होती है कि तभी उनके सामने से सभी हट जाती है और अक्का साहेब ज़मीन पर गिर जाती है। तो वहीं इसी दौरान ईशान को गलतफहमी हो जाती है कि सभी ने अक्का साहेब को धक्का दिया है और जिसके बाद ईशान सभी को थप्पड़ लगा देता है। तो वहीं दोस्तों, ईशान की वजह से सभी के आत्मसम्मान को पहुंचने वाली है ठेस और कहानी में आएगा ज़बरदस्त ट्रैक। तो बने रहिए आप सब हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।